संसद में राहुल गांधी बोलते हैं तो मोदी सरकार को घेरते हैं, कागज दिखाते हैं, सबूत दिखाते हैं। जैसे ही राहुल गांधी तीखे तेवर में तीखे हमले बोलते हैं, सदन में किसी कागज को लहराते हैं तो कैमरा राहुल गांधी से हटा लिया जाता है, स्पीकर पर फोकस हो जाता है या सत्ता पक्ष के सांसदों पर कैमरा चला जाता है। राहुल गांधी बोलते रहते हैं, बोलते रहते हैं, सिर्फ आवाज सुनाई देती है और तस्वीरें बीजेपी के सांसदों की होती हैं या लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला की होती है। ये एक बार नहीं, बार बार हो रहा है, या यूं कह लें कि 2014 के बाद से अब तक हर बार ऐसा ही कुछ होता दिख रहा है। लेकिन अब कांग्रेस ने इसकी नब्ज को पकड़ लिया है और कह दिया है कि हम इस मामले को उठाते रहेंगे और इस मामले को लेकर लोकसभा के स्पीकर से भी सवाल करते रहेंगे। bolta hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। कांग्रेस कहती है कि मोदी सरकार की घबराहट है, सरकार कहती है कि हम मासूम हैं। अगस्त में जब विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लेकर आया तो राहुल गांधी बोलने के लिए खड़े हुए और मोदी सरकार पर अडानी से रिश्तों और मणिपुर को लेकर उन्होंने मोदी सरकार को घेरा। Sansad TV की हरकत देखिए, जब राहुल गांधी बोल रहे थे बार बार कैमरा लोकसभा अध्यक्ष पर आकर रुक जाता था। पूरी तरह से कैमरा राहुल गांधी पर कभी नहीं रुका, जबकि वो वक्ता थे, वो बोल रहे थे, वो सांसद हैं। कैमरा आखिर क्यों नहीं रुका, इसका जवाब कौन देगा? मामला सिर्फ राहुल गांधी तक नहीं है। जब डीएमके की सांसद कनिमोझी बोल रही थी तब भी कैमरा लगातार ओम बिरला को दिखा रहा था। जब हरसिमरत कौर बोलने आई तब भी कैमरा लोकसभा के स्पीकर की तरफ चला गया। आखिर ये सेंसरशिप नहीं है तो क्या है? जब विपक्ष के सांसद सवाल कर रहे हैं, वहां बोल रहे हैं, सदन के रिकॉर्ड में उनका भाषण जा रहा है, तब तस्वीरों में लोकसभा के स्पीकर को क्यों दिखाया जा रहा है? 9 अगस्त को राहुल गांधी ने अपने सदन के भाषण में मणिपुर पर 15 मिनट 42 सेकंड भाषण दिया। इस दौरान Sansad TV का कैमरा 11 मिनट और 8 सेकंड तक लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला पर टिका रहा और राहुल गांधी को सिर्फ 4 मिनट दिखाया गया। आखिर क्यों? इसी तरह नई संसद में जब महिला आरक्षण बिल पर चर्चा के दौरान राहुल गांधी बोल रहे थे तब भी Sansad TV का कैमरा राहुल गांधी से ज्यादा लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला पर जाकर टिक गया था, या फिर गृहमंत्री अमित शाह को दिखाया जा रहा था, या पूरी संसद का फोटो दिखाया जा रहा था। इस मुद्दे पर कांग्रेस के प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने ट्वीट किया और लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को टैग करते हुए पूछा, संसद में जब राहुल गांधी बोल रहे थे तब Sansad TV वही पुराने पैतरे करके उनके अलावा सबको दिखा रहा था, कि आपको यह ठीक लगता है ओम बिरला जी? 4 तस्वीरें भी उन्होंने शेयर की हैं जिसमें लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला दिखाई दे रहे हैं, गृहमंत्री अमित शाह दिखाई दे रहे हैं, संसद की बाकी तस्वीरें दिखाई दे रही हैं और वहां वक्ता के तौर पर राहुल गांधी का नाम जा रहा है, लेकिन कैमरे पर राहुल गांधी नहीं है, सिर्फ आवाज है उनकी। सदन में जब राहुल गांधी बोल रहे थे तब गौरव गोगोई ने स्पीकर को साफ-साफ कह दिया था कि राहुल गांधी के पूरे भाषण में आपको ही दिखाया गया है।
gauravgogoi के कहने के बाद मानो स्पीकर असहज हो गए हों। उन्हें लगा हो कि बात पकड़ ली गई है। संसद नई है लेकिन हरकत पुरानी है। राहुल गांधी बोलने लगे तो कैमरा हटाकर स्पीकर को दिखाने लगे। gauravgogoi ने जब दखल दिया तब जाकर लोकसभा स्पीकर को लगा कि बात पकड़ ली गई है। सरकारी चैनल है, हाल ये है। जो प्राइवेट चैनल है वो तो पहले से ही सरकार को दिखाते हैं, अब सरकारी चैनल भी सरकार को ही दिखा रहा है। यहां पर लोकसभा की कार्रवाई महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि महत्वपूर्ण यह है कि विपक्ष के नेताओं को कैसे नहीं दिखाना है। संसद में gauravgogoi ने मुद्दा उठाया कि राहुल गांधी भाषण दे रहे हैं और कैमरा सिर्फ स्पीकर की तरफ। कांग्रेस साफ कर चुकी है कि अब इस मुद्दे को वो जाने नहीं देगी हाथ से। इस मुद्दे पर वो बोलेगी, संसद के भीतर भी बोलेगी और संसद के बाहर सोशल मीडिया से लेकर अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर भी इस मुद्दे को वो उठाती रहेगी।